हेलो नमस्कार दोस्तों, क्या आप भी किसी को मैसेज भेजते हैं और उसका मैसेज कोई और देख लेता है? तो आपको सिंपली सी ये काम करना है। आपको सिंपली सी टेक्स्ट इमोजी डॉट कॉम पर जाना है। आपको सिंपली सी इस पर क्लिक करना है। आपको जो भी मैसेज करना है इस पर टाइप करना है। उसके बाद आपको सिंपली सी यहाँ पे कोई भी पासवर्ड डालना है तो चलिए हम डाल देते हैं। उसके बाद आपको सिंपली सी इनक्राफ्ट टेक्स्ट पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस प्रकार का इमेज आएगा, तो आपको सिंपली सी इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करके कॉपी करके आपको उसके ऊपर भेज देना है। जब उसके पास जाएगा तो आपको सिंपली सी उसको क्या करना है, डिक्रिप्ट इमोजी पे क्लिक करना है। उसके बाद आप जो सेंड किए हो उसको यहाँ पे सिंपली सी पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद आप जो पासवर्ड डाले थे आपको सेम टू सेम यहीं पे डालना है। उसके बाद डिक्रिप्ट इमोजी पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे आ गया है जो हम मैसेज टाइप किए थे। आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। यदि वीडियो में आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट करें, हम आपके कमेंट का रिप्लाई जल्द से जल्द देने की कोशिश करेंगे।